नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में डिटेल में कवर करेंगे अमीरात डी ट्वेंटी का मैच नंबर एट जो खेला जाएगा E M B versus Abu Dhabi टीमों के बीच में। और इस मैच का वेन्यू रहेगा Dubai international cricket stadium Dubai में। यह मुकाबला आज रात 10 बजे स्टार्ट होगा। पिच रिपोर्ट की बात की जाए तो ओवरऑल आपको एक बैटिंग फ्रेंडली विकेट देखने को मिल जाएगा। उसके साथ साथ एक्स्ट्रा सपोर्ट है वो इस वेन्यू पे पेसर गेंदबाजों को मिलती है। और स्कोर की बात की जाए तो 140 से 150 के समथिंग आप अपना ओवर स्कोर है वो एक्सेप्ट करके चल सकती हो। इसी के अंडर आपको ओवर स्कोर है वो बनता हुआ नजर आ जाएगा। बाकी दोस्तों इस वेन्यू की एक्सपर्टों द्वारा प्रोवाइड जो भी फ्रेश पिच रिपोर्ट रहेगी और इस मैच की जो भी हमारी फाइनल टीम रहेगी, फाइनल सजेशन रहेगा, आफ्टर टॉस व लाइनअप के बाद आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। और टेलीग्राम चैनल के दो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, ब्लू कलर के लिंक रहेंगे, सिंपली आप वहां पे क्लिक करके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकती हो। टेलीग्राम चैनल है वो दोस्तों आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। टॉस के बाद जो भी हमारी फाइनल स्मॉल लीग की टीम रहेगी, ग्रैंड लीग टीम के कॉम्बिनेशन रहेंगे, सब कुछ मिलेगा आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे। तो टेलीग्राम चैनल वो आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, तो टेलीग्राम चैनल को बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा गाइज। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, वहां से आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। अब बात कर लेते हैं दोस्तों क्या रहेगी अमीरात ब्लूज की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को एक लाइक जरूर से कर देना। और हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर भी अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हो तो यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर देना, ताकि हम जो भी नेक्स्ट वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन भी आपको सबसे पहले मिल जाए। तो अमीरात ब्लूज की टीम ने इस सीजन दो मैचेस खेले, अपना पहला मुकाबला है वो सत्रह रनों से वोन करके आ रही है, सेकंड मुकाबला है वो छह रनों से लॉस करके आ रही है। और EMB की टीम की तरफ से वृत्ति अरविंद आपको लगातार ओपन करवा के दे रहे हैं। लास्ट मुकाबले में बासठ बनाए, सेकंड लास्ट मुकाबले में पैंतालीस रन की इनिंग खेली। इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से अपनी टीम में कवर करके आप स्मॉल लीग में वीसी और जीएल के कॉम्बिनेशन में वृत्ति अरविंद को आप कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई करके चल सकती हो। ज्वार फरीद भी आपको लास्ट मुकाबले में ओपन करवाते हुए नजर आए, चौवालीस रन की इनिंग खेली, सेकंड लास्ट मुकाबले में नंबर छह पे बैटिंग करवाने के लिए अपना खाता नहीं खोल पाए, लेकिन दोस्तों इस मैच में आपको टॉप ऑर्डर में बैटिंग करवा के देंगे। तो जुआर फरीद आपके लिए स्मॉल लीग में एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से आप अपनी टीम में कवर करके चल सकती हो। रिजवान सीपी आपको लगातार नंबर तीन पे बैटिंग करवा के दे रहे हैं। हालांकि लास्ट मुकाबले में इस प्लेयर की फॉर्म इतनी अच्छी खासी नहीं रही थी, लेकिन सेकंड लास्ट मुकाबले में इन्होंने उनचालीस रन की इनिंग के लिए तीन ओवर की बॉलिंग डालती हुए दो विकेट निकाल के दिए। तो सीपी रिजवान आपको नंबर तीन पे बैटिंग प्लस तीन से चार ओवर की बॉलिंग है वो कंफर्म डाल के देंगे, तो एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगी। जीएल और स्मॉल लीग के दोनों कॉम्बिनेशन में आप कैप्टन वाइस कैप्टन अपनी टीम में ट्राई करके चल सकती हो। अलीशान सरफू की बात कीजिए तो लास्ट मुकाबले में पिचपन रन की लाजवाब इनिंग खेली, सेकंड लास्ट मुकाबले में नौ रन बनाए, टॉप ऑर्डर में आपको बैटिंग करवा के देंगे। एक इंपॉर्टेंट पिक इस मैच में भी रहेगी, तो जरूर से आप अपनी टीम में कवर करके चल सकती हो। एफ नवाब का थोड़ा सा बैटिंग ऑर्डर नीचे रहेगा, फॉर्म भी इतनी अच्छी नहीं चली है, तो ओनली आप जीएल ट्राई करके चल सकती हो।
विष्णु सुकुमारन है लास्ट मुकाबले में प्ले करने के लिए नंबर छह पे बैटिंग करवाया, दो रन बनाए, दो ओवर की बॉल डाली, विकेट नहीं मिला। इस प्लेयर का ना तो दोस्तों बैटिंग ऑर्डर कंफर्म रहेगा, बॉलिंग में इनकी फॉर्म इतनी अच्छी नहीं चली है, तो विष्णु आपके लिए एक रिस्क की पिक रहेगी इस मैच में, तो ड्रॉप करने का रिस्क आप अपनी टीम से काफी आसानी से ले सकते हो। एम फराजुद्दीन की बात की जाए तो लास्ट मुकाबले में बैटिंग में पांच बनाए, तीन ओवर की बॉलिंग डालते हुए दो विकेट निकाले। सेकंड लास्ट मुकाबले में तेईस रन की इनिंग खेली, प्लस दो ओवर की बॉलिंग डालते हुए विकेट नहीं मिला। लेकिन फराजुद्दीन ने आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहे क्योंकि आपको दो से तीन ओवर की बॉलिंग है वो कंफर्म डाल के देंगे। एक हार्ड हिटर प्लेयर है, जब भी बैटिंग का मौका मिलेगा तो आपको एक बड़ी इनिंग भी लगा के दे सकते हैं। तो फराजुद्दीन को आप स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग के दोनों कॉम्बिनेशन में कवर करके चल सकते हो। राहुल भाटिया ने लास्ट के दोनों मैचेज में तीन तीन ओवर की बॉलिंग डाली, लास्ट वाले मुकाबले में विकेटलेस रहे, सेकंड लास्ट मुकाबले में एक विकेट निकाल के दिया। राहुल भाटिया इंपॉर्टेंट रहेंगे, जरूर से आप अपनी टीम में कवर करके चल सकती हो। मतीउल्लाह खान की बात की जाए तो दोस्तों लास्ट मुकाबले में एक विकेट और सेकंड लास्ट मुकाबले में चार विकेट निकाल के दिए, ये इंपॉर्टेंट रहेंगे। चार ओवर की कंप्लीट आपको बॉलिंग डाल के देंगे तो सीधा सीधा आप अपनी टीम में कवर करके चल सकती हो। हजरत बिलाल ने दोनों मैचेज में एक ही विकेट निकाल के दिए, ये भी आपको तीन से चार ओवर की बॉलिंग डालते हुए नजर आ जाएंगे, तो जरूर से आप अपनी टीम में कवर करके चल सकती हो। जावेदुल्लाह की बात की जाए तो दोस्तों लास्ट मुकाबले में इस प्लेयर को विकेट नहीं मिला, लेकिन सेकंड लास्ट मुकाबले में एक विकेट निकाल के दिया। अभी तक दोनों मैचेज में कंप्लीट चार ओवर की बॉलिंग डाल के दी है, कभी भी आपको गुच्छों में विकेट निकाल के दे सकते हैं। जावेद उल्लाह तो जीएल के कॉम्बिनेशन में आप अपनी टीम में जरूर से कवर करके चल सकती हो। बाकी दोस्तों इमरात की टीम की तरफ से बेंचेज में अगर कोई भी अपडेट आएगी तो वो मिलेगी आपको टेलीग्राम चैनल पे, और टेलीग्राम चैनल के दो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अगर दोस्तों आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो केवल दो सौ लाइक का टारगेट है, मोटिवेशन के लिए वीडियो को एक लाइक जरूर से कर देना और फाइनल टीम फाइनल सजेशन के लिए टेलीग्राम चैनल को जरूर से ज्वाइन कर लेना है। दोस्तों अब बात कर लेते हैं क्या रहेगी अबू धाबी की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन। तो अबू धाबी की टीम ने भी इस सीजन दो मैचेज खेले, अपना पहला मैच है वो आठ विकेटों से वॉन करके आ रही है, सेकंड मुकाबला है वो नौ विकेटों से लॉस करके आ रही है। और इस टीम की तरफ से उर रहीम है वो आपको ओपन करवा के दे रहे हैं। अत्ता उर रहीम है लास्ट मुकाबले में पांच और सेकंड लास्ट मुकाबले में चौंतीस रन की इनिंग खेली। और डी ट्वेंटी में पच्चीस की ओर से रन कराते हैं, साथ साथ कभी भी आपको पार्ट टाइम बॉलिंग डाल के दे सकते हैं। तो उर रहीम आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, स्मॉल लीग में जरूर से कवर करके चलना। नईक मोहम्मद की बात की जाए तो लास्ट मुकाबले में बारह और सेकंड लास्ट मुकाबले में पांच रन की इनिंग खेली, एक रिस्क की पिक रहेगी। अगर दोस्तों अबू धाबी का टीम फर्स्ट इनिंग में बैटिंग करता है तो अपने जीएल की टीम में कॉम्बिनेशन में कवर करके चल सकते हो, बाकी सेकंड इनिंग में आप ड्रॉप करने का रिस्क अपनी टीम से काफी आसानी से ले सकते हो। मोहम्मद कामरान लास्ट मुकाबले में बत्तीस बनाए, सेकंड लास्ट मुकाबले में पचासी रन की लाजवाब इनिंग खेली, लगातार आपको नंबर तीन पे बैटिंग करवा के दे रहे हैं, इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से कवर करके स्मॉल लीग में वीसी और जीएल के कॉम्बिनेशन में आप कैप्टन वाइस कैप्टन वो अपनी टीम में ट्राई करके चल सकती हो। अली अबीब की बात की जाए तो लास्ट मुकाबले में बाईस, सेकंड लास्ट मुकाबले में आठ, एक ओवर की बॉल डाली, विकेट नहीं मिला, एक और इस पिक रहेगी। स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग के दोनों कॉम्बिनेशन में आप अपनी टीम में कवर करके चल सकती हो। मोहम्मद आसिफ को आप ड्रॉप करने का रिस्क अपनी टीम से काफी आसानी से ले सकती हो। महजर बशीर की बात की जाए तो लास्ट मुकाबले में सात बनाए, बॉलिंग डाली नहीं, सेकंड लास्ट मुकाबले में बैटिंग का मौका नहीं मिला, चार ओवर की बॉल डाली, दो विकेट निकाल के दिए।
मेजर बशीर का जो बैटिंग ऑर्डर है वो थोड़ा सा कंफर्म नहीं रहेगा दोस्तों, और साथ साथ बॉलिंग ऑर्डर भी इनका कंफर्म नहीं रहेगा। हालांकि एक मैच में चार ओवर की बॉलिंग डालते दो विकेट निकाल के दिए, लेकिन बशीर को आप ओनली जीएल ट्राई करके चल सकती हो। पी रियाज की बात कीजिए तो लास्ट मुकाबले में विकेट दस और सेकंड लास्ट मुकाबले में दो विकेट निकाल के दिए। दो से तीन ओवर की बॉलिंग आपको कंफर्म डाल के देंगे तो जरूर से आप अपनी टीम में कवर करके चल सकती हो। एटन डी सुआज है, ये आपके लिए एक रिस्की पिक रहेगी, तो ड्रॉप करने का रिस्क भी आप अपनी टीम से काफी आसानी से ले सकती हो। जुबेर खान है, लास्ट मुकाबले में भी एक और सेकंड लास्ट मुकाबले में भी एक विकेट, दोनों मैचेज में एक एक विकेट निकाल के दिया, इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से आप अपनी टीम में कवर करके चल सकती हो। मोहम्मद रोहिब की बात कीजिए तो दोस्तों ये आपको दोनों मैचेज में कंप्लीट चार चार ओवर की बॉलिंग डाल के दिए। स्टार्टिंग वाले मैच में एक और लास्ट वाले मुकाबले में विकेट लेस रहे, तो एक रिस्की या फिर आप एक ओवरेज पिक मानकर अपनी टीम में कवर करके चल सकती हो। बाकी मोहम्मद रोहिब आपको कभी भी गुच्छों में विकेट निकाल के दे सकते हैं, तो जीएल के कॉम्बिनेशन में जरूर से कवर करके चला। फैसल शाह की बात की जाए तो लास्ट मुकाबले में चार ओवर की बॉल डालते हुए तीन विकेट निकाल के दिए, इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से आप अपनी टीम में कवर करके चल सकती हो। बाकी दोस्तों अबू धाबी की टीम की तरफ से बेंचेज में अगर कोई भी अपडेट आएगी तो वो मिलेगी आपको टेलीग्राम चैनल पे, और टेलीग्राम चैनल के दो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। ये तो हो गया दोस्तों दोनों टीमों का स्टेट वाइज एनालिसिस। अब बात कर लेते हैं क्या रहेगी आज की हमारी dream11 की डेमो टीम और कुछ कैप्टन वाइस कैप्टन के रोटेशन के बारे में। तो दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे विक्की सेक्शन में। मोहम्मद कामरान आपको नंबर तीन पे बैटिंग करवाते हुए नजर आ जाएंगे। लास्ट मुकाबले में थर्टी टू बनाए, सेकंड लास्ट मुकाबले में एटी फाइव रन की इनिंग खेली, फॉर्म है वो काफी लाजवाब चली है। वृत्ति अरविंद आपको ओपन करवाते हुए नजर आ जाएंगे। लास्ट मुकाबले में सिक्सटी टू बनाए, सेकंड लास्ट मुकाबले में फोर्टी फाइव रन की इनिंग खेली। तो मोहम्मद कामरान और वृत्ति अरविंद दोनों की फॉर्म है वो काफी लाजवाब चली है। दोनों ही प्लेयर आपके लिए बढ़िया कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस इस मैच में रहने वाली है। एंड मोहम्मद आपको ओपन करवा के दे रहे, लास्ट मुकाबले में बारह, सेकंड लास्ट मुकाबले में पांच रन की इनिंग खेली, फॉर्म है वो इतनी अच्छी नहीं चल रही है, लेकिन आपको ओपन करवा के देंगे, कभी भी आपको एक बड़ी इनिंग लगा के दे सकते हो। तो एन मोहम्मद को जीएल के कॉम्बिनेशन में आप अपनी टीम में जरूर से कवर करके चल सकती हो। बात कीजिए दोस्तों बैटिंग ऑर्डर में अत्ताउर रहीम की बात कीजिए तो दोस्तों ये ओपन करवाने के लिए आ रही है। लास्ट मुकाबले में पांच और सेकंड लास्ट मुकाबले में चौंतीस रन की इनिंग खेली। बैटिंग ऑर्डर में आपके लिए बेस्ट पिक रहेगी, मस्ट पिक रहेगी, जरूर से अपनी टीम में आप कवर करके चल सकती हो। फैजुद्दीन की बात कीजिए तो दोस्तों बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा इस प्लेयर का नीचे रहेगा, नंबर छह या नंबर सात पे आपको बैटिंग करवा के देंगे, लेकिन आपको दो से तीन ओवर की बॉलिंग है वो कंफर्म डाल के देंगे। लास्ट मुकाबले में दो विकेट निकाले, सेकंड लास्ट मुकाबले में विकेट लेस रहे, लेकिन फराजुद्दीन आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे इस मैच में, जरूर से अपनी टीम में आप कवर करके चल सकती हो। आरूफ की बात की शाहरुख की बात की जाए तो दोस्तों लास्ट मुकाबले में पिचपन बनाए, सेकंड लास्ट मुकाबले में चार रन की इनिंग खेली, ये आपको नंबर पांच पे बैटिंग करवाते हुए नजर आ जाएंगे। तो अली शाहरुख आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, तो जरूर से आप अपनी टीम में कवर करके चल सकती हो। डिसवाज की बात की जाए तो दोस्तों एक रिस्की पिक रहेगी, ड्रॉप करने का रिस्क अपनी टीम से आप काफी आसानी से ले सकती हो। एफ नो आपका बैटिंग ऑर्डर नीचे रहेगा तो सीधा सीधा ड्रॉप करके चला। वहीं विष्णु की बात की जाए तो दोस्तों जीएल के कॉम्बिनेशन में जरूर से ट्राई करके चल सकती हो। बाकी स्मॉल लीग में आप ड्रॉप करने का रिस्क अपनी टीम से काफी आसानी से ले सकती हो।
ऑलराउंडर सेक्शन में बात की जाए सीपी रिजवान इंपॉर्टेंट रहेंगे नंबर तीन पे बैटिंग प्लस आपको कंप्लीट चार ओवर की बॉलिंग डाल के देंगे। तो सीपी रिजवान को कवर करके आप अपनी टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन है वो ट्राई करके चल सकती हो। बात की जाए अली अबीद की, तो दोस्तों ये आपको नंबर चार पे बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों करवा के देंगे। तो अली अबीद भी इंपॉर्टेंट रहेंगे, कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर से ट्राई करके चला। बशीर को आप ओनली जीएल ट्राई करके चल सकती हो। हजरत बिलाल इंपॉर्टेंट रहेंगे, आपको कंप्लीट चार ओवर की बॉलिंग डालती हुई नजर आ जाएंगे। हालांकि इस प्लेयर का बैटिंग ऑर्डर काफी ज्यादा नीचे रहेगा, लेकिन इंपॉर्टेंट रहेंगे। कंप्लीट चार ओवर की बॉलिंग आपको हर मैच में विकेट निकाल के दे रहे हैं, तो सीधा सीधा अपनी टीम में कवर करके चल सकती हूँ। पी रियाज की बात की जाए तो दोस्तों ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, कंप्लीट दो से तीन ओवर की बॉलिंग डाल के देंगे, साथ साथ बैटिंग बैकअप देंगे। अगर आप चाहो तो यहाँ पे एच बिलाल की जगह पे पी रियाज को भी अपनी टीम में कवर करके चल सकती हो। ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक इस मैच में रहने वाली है। बॉलिंग सेक्शन में बात की जाए जट मुख्तर रिस्की रहेंगे, ओनली जीएल ट्राई करके चला। जवादुल्ला की बात की जाए तो दोस्तों दोनों मैचेस में चार चार ओवर की कंप्लीट बॉलिंग डाली है। लास्ट वाले मुकाबले में विकेटलेस रहे, सेकंड लास्ट मुकाबले में एक विकेट निकाल के दिया और इस पिक रहेगी, चाहो तो अपनी टीम में आप जरूर से कवर करके चल सकती हो। एफ शाह की बात की जाए तो दोस्तों ये आपको कंप्लीट चार ओवर की बॉलिंग डाल के देंगे। लास्ट मुकाबले में एक विकेट और सेकंड लास्ट मुकाबले में दो विकेट निकाल के दिए, इंपॉर्टेंट रहेंगे, जरूर से कवर करके चल सकती हूँ। राहुल भाटिया को जीएल में जरूर से कवर करके चला। जुबेर खान की बात की जाए तो दोस्तों इस प्लेयर की फॉर्म है वो काफी लाजवाब चली है। लास्ट मुकाबले में इन्होंने दो विकेट निकाल के दिए, तो सीधा सीधा आप अपनी टीम में कवर करके चल सकती हो। एम खान की फॉर्म है वो काफी लाजवाब चली है, कंप्लीट आपको चार ओवर की बॉलिंग डाल के देंगे। लास्ट मुकाबले में दो और सेकंड लास्ट मुकाबले में तीन विकेट निकाल के दिए, सीधा सीधा अपनी टीम में कवर करके जीएल में आप कैप्टन वाइस कैप्टन है वो ट्राई करके चल सकती हो। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात की जाए उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो दोस्तों टेलीग्राम चैनल को जरूर से ज्वाइन कर लेना। टेलीग्राम चैनल के दो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। यहां पर आपको टॉस के बाद जो भी हमारी फाइनल समोली की टीम रहेगी, मेगा कॉन्टेस्ट जीएल की टीम के कॉम्बिनेशन रहेंगे, पिच रिपोर्ट रहेगी, प्लेइंग इलेवन रहेगी, क्या रहेगी टॉस अपडेट, वो सब कुछ मिल जाएगा हमारे टेलीग्राम चैनल पे। तो टेलीग्राम चैनल वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, तो टेलीग्राम चैनल को बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा गाइस। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, वहां से आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात की जाए तो फिलहाल के लिए दोस्तों देखो तो सीपी रिजवान को अपनी टीम में कैप्टन ट्राई करके चलाऊं, ये आपके लिए बेस्ट कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस रहेगी इस मैच में, जरूर से कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चल सकती हूँ। वहीं दोस्तों बात की जाए यहाँ पे ए अबीद की, तो इस प्लेयर को भी स्मॉलिंग में कैप्टन और सॉरी गाइस स्मॉलिंग में वीसी और जीएल के कॉम्बिनेशन में आप कैप्टन वाइस कैप्टन है वो ट्राई करके चल सकती हो। यहाँ पे दोस्तों देखोगे तो मोहम्मद कामरान हो गए, वृत्ति अरविंद, दोनों की फॉर्म अच्छी चली है, तो ये दोनों भी आपके लिए स्मॉलिंग और ग्रांड लीग के दोनों कॉम्बिनेशन में कैप्टन वाइस कैप्टन की बढ़िया चॉइस इस मुकाबले में रहने वाली है। टीम प्रीव्यू की बात की जाए तो दोस्तों देखो तो हमारी फाइनल टीम नहीं है, ओनली एक डेमो टीम है। जो भी फाइनल टीम रहेगी आफ्टर टॉस व लाइनअप के बाद आपको टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी, तो फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम चैनल को जरूर से ज्वाइन कर लेना है, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे।
और दोस्तों अगर हमारा स्टेट एनालिसिस अच्छा लगा है तो आपको इस वीडियो को एक लाइक एंड एक कमेंट एंड एक सब्सक्राइब जरूर से कर देना है। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद जय भारत।